हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। दोस्तों, मैं हूं प्रशांत, आप सभी का अपने चैनल पर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज की वीडियो पर मैं आपको दिखाऊंगा कि मैंने किसी भी DTH का सिग्नल सेट करने के लिए एक signal finder miter तैयार किया हुआ है। यदि आप भी इसे अपने घर पर तैयार करना चाहते हैं तो आप भी बना सकते हैं। तो दोस्तों, इसे बनाने के लिए मैंने एक छोटा सा प्लास्टिक का बॉक्स लिया है और इस बॉक्स के अंदर जो डी डी फ्री डिश का एमपेग फोर सेटअप बॉक्स होता है उसका मैंने मदरबोर्ड जो है इसके अंदर लगाया हुआ है और साथ साथ मैंने डिस्प्ले इस पर लगाया हुआ है। और इससे मैं सिग्नल कैसे सेट करता हूँ तो उसके बारे में भी आपको बताऊँगा। तो जो डी डी फ्री डिश का एमपेग फोर सेटअप बॉक्स होता है उसके साथ हमें एक 12 वोल्ट एक से डेढ़ एम्पियर का एडाप्टर मिलता है और इस एडाप्टर का जो लीड होता है तो मैंने काट दिया है और इस लीड को काट कर आप देख सकते हैं एक छोटा सा डिस्क वायर मैंने लगाया हुआ है और एक छोटा सा डिस्क वायर लगाकर और एक जो है एफ कनेक्टर लगा दिया है। और इस एफ कनेक्टर पर मैंने यह जो डिस्क वायर वाला जो जॉइंटर होता है तो मैंने इसे इस पर लगा दिया है। तो इस प्रकार से दोस्तों यदि आप भी बनाना चाहते हैं तो आप भी बना सकते हैं। और इस एडाप्टर का एक जो सॉकेट वाला पिन है तो उस पर भी सेम इसी प्रकार से आपको एक कनेक्टर जो है फिर से लगा लेना है और जो जॉइंटर है डिस्क वायर वाला जॉइंटर उसे भी आपको लगा लेना है। तो आप देख सकते हैं एक छोटा सा डिस्क वायर लगाकर मैंने उस एडाप्टर का जो सॉकेट वाला पॉइंट है तो उस पर भी एक छोटा सा डिस्क वायर लगाकर और कनेक्टर और जॉइंटर जो है मैंने लगाकर रखा हुआ है, जिसका उपयोग मैं यह जो सेटेलाइट फाइंडर मीटर मैंने बनाया हुआ है उसे पावर देने के लिए करता हूँ। और इसका उपयोग किस प्रकार से करना है तो पूरा कंप्लीट वीडियो देखें तभी आपको समझ में आएगा और तभी आप इसे बना सकेंगे। दोस्तों ये देख सकते हैं जो मैनुअल कांटे वाला सेटेलाइट फाइंडर मीटर है, थोड़ा इसमें जो सिग्नल है सेट करने पर दिक्कत होती है, लेकिन दोस्तों जो सेटेलाइट फाइंडर मीटर मैंने बनाया हुआ है उस पर आप किसी भी DTH का सिग्नल जो है तो फुल सिग्नल के साथ बड़ी आसानी से मिनटों में दोस्तों सेट कर सकेंगे। इसके लिए आपको एक छोटा सा यह जो केबल है तो इसे भी आपको लेना होगा, जिसे आप एल एन बी से कनेक्ट करेंगे, इसे एल एन बी इन वाले पॉइंट पर लगाकर। और दोस्तों जो एमपेग फोर सेटअप बॉक्स के साथ हमें रिमोट मिलता है तो यदि वह ख़राब हो जाता है तो मार्केट में हमें नहीं मिल पाता है। इसके लिए मैंने इंडिपेंडेंट का जो रिमोट था तो उसके जो तीन बटन हैं, ए वी वाला और वॉल्यूम प्लस माइनस का, उसके साथ दोस्तों मैंने पेयर कर दिया है। ये वॉल्यूम माइनस प्लस वाला बटन के साथ मैंने प्रोग्राम का बटन जो है तो पेयर कर दिया और साथ साथ ए वी वाला जो बटन है उसके साथ दोस्तों मैंने सिग्नल का बटन पेयर कर दिया है। इसे जब मैं दोस्तों प्रेस करता हूँ तो डिस्प्ले पर इस पर सिग्नल मुझे दिखाई देता है और जिससे कि मैं सिग्नल देखकर और फुल सिग्नल के साथ किसी भी DTH का सिग्नल जो है सेट कर पाता हूँ। दोस्तों, मैंने हर सेटेलाइट का एक एक चैनल जो है तो फीड किया हुआ है, जो कि मुझे डिस्प्ले पर दिखाई देता है और मैं सिग्नल का बटन प्रेस करके और सिग्नल दोस्तों सेट कर पाता हूँ। आप भी इसी प्रकार से एक एमपेग फोर सेटअप बॉक्स लेकर और दोस्तों सिग्नल सेट कर सकते हैं, क्योंकि जो मैनुअल वाला सेटेलाइट फाइंडर मीटर है, इस पर दोस्तों जिनको सिग्नल सेट करने में दिक्कत होती है तो वह यह जो सेटेलाइट फाइंडर मीटर है तो बना सकते हैं एक फ्री वाले एमपेग फोर सेटअप बॉक्स से। और दोस्तों यदि आप मार्केट में जाते हैं MPEG four setup box purchase करते हैं तो आप उसे चालू करके देखें और रिमोट से info का बटन दो बार आप प्रेस करेंगे तो आपको डिस्प्ले पर पी जो है तो लिख कर आएगा। इसका मतलब कि सिग्नल आपको डिस्प्ले पर वह शो करेगा। तो आप दोस्तों उस सेटअप बॉक्स को परचेज कर सकते हैं। और मेरे पास दोस्तों यह एक डाटसन कंपनी का न्यू सेटअप बॉक्स था, जिसका मैंने कि जो मदरबोर्ड है तो निकाल कर और छोटे से प्लास्टिक के अंदर जो है सेट कर दिया है। दोस्तों मैं इसे पूरा यूज कर सकता था, लेकिन क्या था कि यह वेट में थोड़ा भारी भी होता है, मेटल बॉडी है इसका, और साथ साथ दोस्तों इसे लाने जलाने में थोड़ा दिक्कत होता है, इसलिए दोस्तों मैंने इसका मदरबोर्ड निकाल कर और डिस्प्ले निकाल कर एक छोटे से प्लास्टिक के अंदर जो है सेट कर दिया है। तो इस प्रकार से दोस्तों आप भी एक सेटेलाइट फाइंडर मीटर जो है बना सकते हैं। और बात रही दोस्तों कि इसके अंदर जो अलग अलग सेटेलाइट के चैनल्स हैं तो कैसे सेटिंग करना है, तो मैंने दोस्तों इसके अंदर जो है एक ही सेटेलाइट को सिलेक्ट करके और अलग अलग सेटेलाइट को मैनुअल मीटर से जो है सेट करके Tata Sky, Dish TV, Sun TV और दोस्तों मैंने ऑटो स्कैन करके सभी का जो है एक एक चैनल जो है तो इस पर रहने दिया है और बाकी चैनल दोस्तों मैंने डिलीट कर दिया है। और अब दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि इसका उपयोग मैं कैसे करता हूं। तो इसे दोस्तों मैं पावर कैसे दूंगा, तो जो हमारा रिसीवर जो है सेटअप बॉक्स पहले से लगा होगा तो एलएनबी का वायर उस पर से हमें निकाल लेना होता है। और इसके बाद जो मैंने अडाप्टर के लीड को कट करके और एफ कनेक्टर लगाकर जॉइंटर लगाया हुआ है, उस पर हमें एलएनबी का वायर जो है तो इस प्रकार से लगा देना होता है। इससे क्या होगा कि जो अडाप्टर है हम उसे ऑन करेंगे तो 12 वोल्ट जो है तो हमारा सीधे एलएनबी तक पहुंच जाएगा और उसी बोल्ट का उपयोग हम करेंगे अपने इस home made satellite finder meter को ऑन करने के लिए। और अब दोस्तों मैं आपको डिश एंटीना पर भी दिखा देता हूँ कि डिश एंटीना पर हम इसका उपयोग कैसे करते हैं। तो अब दोस्तों जो 12 वोल्ट है इसे एलएनबी वायर के माध्यम से इस एलएनबी पर आ रहा है, इसे दोस्तों हमें निकाल लेना है। और इसे निकालने के बाद जो हमने home made satellite finder meter बनाया हुआ है और एक अलग से दोस्तों मैंने सॉकेट बनाया हुआ है जिस पर एफ कनेक्टर मैंने लगाया हुआ है और डिश वायर जॉइंटर लगाया हुआ है, देख सकते हैं। तो इसे भी दोस्तों मैं इस पर कनेक्ट कर दूंगा और इसी का उपयोग मैं करूंगा यह जो मेरा home made satellite finder meter है उसे ऑन करने के लिए।
तो इस पर दोस्तों इस वायर पर 12 वोल्ट जो है हमारे एडाप्टर से आ रहा है और अब इस पिन को जो है हमें इस पर लगा देना है। और देख सकते हैं दोस्तों हमारा यह जो home made satellite finder meter है तो दोस्तों यह ऑन हो जाएगा। और इस पर जो भी हमने अलग अलग सेटेलाइट के चैनल सेलेक्ट किए हुए हैं तो उसको दोस्तों हमें रिमोट से जो है यहाँ सेलेक्ट कर लेना है। और इसके बाद जो सिग्नल का बटन है तो प्रेस करने के बाद और डिश एंटीना को घुमाकर हमें दोस्तों सिग्नल जो है तो सेट करना होगा। तो आप देख सकते हैं कि आप इस पर एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर अलग अलग सेटेलाइट के जो चैनल्स हैं तो आप इस पर दोस्तों लोड कर सकते हैं। और इसके बाद जिस सेटेलाइट का आपको सिग्नल जो है सेट करना है उस चैनल्स को आपको लगा लेना है और इसके बाद सिग्नल का बटन आपको प्रेस कर देना है और सिग्नल आपको इसके डिस्प्ले पर जो है दिखाई देगा।
एक छोटा सा वायर लेके हमें इसके एल एन बी इन वाले पॉइंट पर लगाना होगा और एक पॉइंट हमें आपका डिश एंटीना पर एल एन बी पर लगाना होगा और इसके बाद डिश एंटीना को घुमाकर और डिस्प्ले पर सिग्नल देख के हमें सिग्नल सेट करना होगा। तो दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर कर दें। दोस्तों नमस्कार।